पर्यावरण प्रेमियों, आपके सामने ये वीडियो लाया हूँ। पहला ये वीडियो आप देख रहे हैं जो दृश्य है, ये समंदर का है। समंदर का SEA LIONANTILOPESPOTTED DEER थुथनों और पंजों से प्रहार करता है। ये आपस में द्वंद्व करते हुए, द्वंद्वात्मक युद्ध करते हुए ये शेर, समुद्री शेर आपस में भिड़े हुए हैं। इसके बाद आप देख रहे हैं मेल डियर बारहसिंगा, स्पॉटेड बारहसिंगा है। आप इनको खूबसूरती को देख रहे हैं, ये बड़े ही खूबसूरत है और आपको ये अपनी खूबसूरती से मंत्रमुग्ध करेंगे। मैंने जो वादा किया आपसे पूर्ण रूप से निभा रहा हूँ। जीव जंतुओं की वीडियोस आप देख रहे हैं, इससे आपका ज्ञानवर्धन हो रहा है और पर्यावरण के प्रति जो समाज की सजगता है उसको हम बढ़ा रहे हैं। इन्वायरमेंट लविंग ये वीडियोस हैं, कोई गंदगी नहीं है। आप अपने बाल बच्चों के साथ देख सकते हैं। टीवी पर देखेंगे तो और भी बड़े-बड़े तस्वीर आएगी और बहुत ही इस पर आनंद आएगा। ये वीडियोस आपके मन को सुकून देंगे। आप कृपया मेरी वीडियोस को एक लाइक they दें, बेल की घंटी बजा दें, सब्सक्राइब कर दें, ताकि ये जंगली पशु जिसे आप कहते हैं ये संवेदना लिए हुए हैं, आपके पास जैसे ही आप वीडियो बने वहीं से ही चल जाए। आपकी लाइक की इंतजारी में है। इन जंगली पशुओं से प्रेम किसे है? वो बहुत मुरली बिरले आदमी होंगे। न कोई गाना है, न कोई म्यूजिक है, न कोई अश्लील, न कोई झूठी बात। ये रेगिस्तान में दौड़ता हुआ एंटीलोप आपको बुला रहा है। आप कहीं भी जाएं, इन जीव जंतुओं के प्रति संवेदना रखें।
ये आपको परमात्मा की अनुभूति कराएँगे। इनके पास वो सेंस है। भगवान राम ने भी जब सीता का हरण हुआ था तो इन्हीं पशु पंछियों से पूछा था, हे खग मृग, हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृगनयनी। सीता के आँखों को मृग की आँखों से तुलना की गई थी और वो आपको भगवान राम मृग से पूछते हैं कि क्या तुमने सीता को देखा था? खग से पूछते हैं, पंछियों से पूछते हैं, भंवरों से पूछते हैं। हमें उम्मीद है आपको ये वीडियोस अच्छे लगते होंगे और आप ज़रूर ही देखने के साथ साथ इसे सब्सक्राइब भी कर देंगे, लाइक भी कर देंगे, बेल की घंटी भी बजा देंगे। आपकी इंजारी में ही एंटीलोप खड़ा है और से आपसे पूछ रहा है, क्या आप ऐसा कर रहे हैं? ये दौड़ दौड़ करके अपनी खुशी का इजहार कर रहा है। हमें उम्मीद है इन पशुओं की मूक भाषा आप समझ रहे होंगे और पर्यावरण के प्रति जो एक मेरा आंदोलन है ऑनलाइन, वो सफल हो रहा है। इनके प्रति लोगों में प्रेम ज़रूर उभर रहा है, जबकि लोग हिरन को मार के खा जाते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। खाने के लिए बहुत सारी जीव जंतु, बहुत सारी वस्तुएँ हैं। ये स्क्वायरल है अपने क्षुधा की शांति के लिए, अपने पेट की शांति के लिए पत्तियों को खा रही है ये गिलहरी। इन छोटे जीवों पे तरस खाइए, इनकी रक्षा कीजिए, इन्हें बचाइए और पर्यावरण को शुद्ध कीजिए। भगवान राम के सेतु बंधन में गिलहरी ने भी अपना योगदान दिया था और तब भगवान ने इसे अबध्य मानव मानव जाति के द्वारा इसको अबध्य घोषित किया था। हमें उम्मीद है आप आप तक ये बात पहुँची होगी और आप ज़रूर इस बात को मानेंगे।